आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। अभी exam का टाइम चल रहा है, परीक्षा का सीजन है, सभी बच्चे टेंशन में हैं और इस परिस्थिति में उनको, इस सिचुएशन में उनको बाहर निकलने के लिए मोटिवेशन का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है। तो एक मोटिवेशनल कविता लाया हूँ, अगर आपको पसंद आएगा तो मैं इस प्रकार का मोटिवेशनल कविता और लिखने का कोशिश करूँगा, क्योंकि मेरा लंबा एक्सपीरियंस जो बच्चों को पढ़ाने का है उसके ऊपर मैंने कोशिश किया है कि उनके माइंड में क्या आता है और किस प्रकार से इस सिचुएशन को हम लोग डील कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो question paper देखकर डर जाना नहीं, बन जाएगा करके इतराना नहीं। question paper देखकर डर जाना नहीं, बन जाएगा करके इतराना नहीं। मतलब न तो अंडर कॉन्फिडेंस न ओवर कॉन्फिडेंस। हर प्रश्न ध्यान से पढ़ना, हर प्रश्न ध्यान से पढ़ना, कोई छूटे नहीं। बिल्कुल फोकस गहरा होना चाहिए अर्जुन की तरह कि हर क्वेश्चन को हमको ध्यान से पढ़ना है। तो हर प्रश्न ध्यान से पढ़ना, कोई छूटे नहीं। सावधानी गहरा गहरी रखना, नंबर उठे नहीं। सावधानी गहरी रखना, नंबर उठे नहीं। अगर जरा सा सावधान हुए तो कहीं ना कहीं गलती होगा, नंबर कट जाएगा। जो बन रहा हो पहले उसे करो हल, जो बन रहा हो पहले उसे करो हल, देखना फिर कैसे कठिन जाए संभल। तो जो बन रहा है पहले उसको हमको हल करना है, तो कठिन जो है अपने आप संभल जाएगा। कुछ लोग क्या करते हैं, देखिए उनके ऊपर दो पंक्तियां हैं कि कठिन के फेर में जो गए पहले फंस। जो बच्चे पहले कठिन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं तो फंस जाते हैं। समय नहीं बचेगा, सिचुएशन होगी विकट। तो समय आपके पास नहीं रहेगा और आखिर में जो सरल है उसको भी आप नहीं कर पाएंगे। तो उसको मैंने लिखा है कि समय नहीं बचेगा, सिचुएशन होगी विकट। आगे देखिए, आए कठिन पेपर तो बिल्कुल ना घबराना। अगर पेपर जो है काफ़ी हार्ड है, काफ़ी टफ है, तो आपको घबराना नहीं है। आए कठिन पेपर तो बिल्कुल ना घबराना, बार बार पेपर पढ़ के उत्तर लिखते जाना। तो अगर आप बार बार पेपर को पढ़ेंगे तो चूंकि साल भर हम लोग मेहनत किए रहते हैं तो कुछ ना कुछ हमको समझ में आता है, तो उत्तर हमको दिखने लगता है। लेकिन हमको शुरू में देख के नहीं घबराना है कि बहुत कठिन पेपर है। हो तगड़ी तैयारी तो, हो तगड़ी तैयारी तो कठिन लगता सरल। तो देखिए, कठिन को सरल बनाने का सबसे बड़ा तरीका क्या है कि आपकी तैयारी जो है तगड़ी रहनी चाहिए। सारे सैम्पल पेपर आप सॉल्व करके जाएं, सारे सिलेबस आप बिल्कुल कंठस्थ कर लें। तो हो तगड़ी तैयारी तो कठिन लगता सरल, कठिन तपस्या का अद्भुत मिलता फल। बिल्कुल, जिनकी मेहनत होती है ना, उनको फल भी उतना ही अद्भुत मिलता है। तो कठिन तपस्या का अद्भुत मिलता फल। आखिरी में देखिए, ये बहुत ही पुरानी पंक्तियां हैं, आप बच्चों के लिए बहुत ही यूजफुल हैं कि काग चेष्टा बको ध्यानम स्वान निंद्रा तथैव च। तो एक विद्यार्थी को कौवे की तरह चेष्टा करने वाला होना चाहिए, बगुले की तरह ध्यान करने वाला होना चाहिए और कुत्ते की नींद की तरह होना चाहिए। स्वल्पाहारी गृह त्यागी विद्यार्थी पंच लक्षणम। तो जो विद्यार्थी खाने पीने में ज़्यादा रुचि लेते हैं, है ना, और जो घर में ज़्यादा माया मोह रखते हैं, वो जो है ना विद्यार्थी के लक्षण उनमें नहीं होते हैं। तो घर पे मोह नहीं रखना है और ज़्यादा भोजन नहीं खाना है, इससे नींद आएगा, आलस आएगा। तो आशा करता हूँ एक बार फिर से देख लीजिए, ये जो कविता है आप लोगों के लिए मैंने बनाया है। आशा करता हूँ ये काफ़ी कुछ आपको मोटिवेट करेगा, आपको एक स्ट्रेटजी देगा और काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। आप लोगों ने वीडियो देखा तो ज़रूर बताइए कमेंट करके कैसा लगा वो और किस प्रकार से मैं इसको और ज़्यादा इम्प्रूव करूँ। आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.